दोस्तों, आज अपने अरस्तु के संविधान संबंधी विचार पढ़ेंगे। इसमें से अपने गहराई से जो प्रश्न बेसिकली पूछे जाते हैं उन पे अपने चर्चा करेंगे। शुरू करते हैं। इनके संविधान संबंधी जो विचार हैं वो पॉलिटिक्स के थर्ड पार्ट में है। कई बार प्रश्न पूछा गया है कि क्या ये इसके मौलिक विचार हैं या कहीं से लिए गए हैं, तो ये इनके मौलिक विचार नहीं हैं, ये प्लेटो से लिए हैं। और प्लेटो में जो स्टेट्समैन में वर्गीकरण दिया गया है उसको ही अरस्तु ने कुछ संशोधन के साथ स्वीकार किया है। और नेट में और पिछली बार कॉलेज लेक्चर में यहाँ से प्रश्न पूछा गया है, प्लेटो और अरस्तु के संविधान संबंधी विचारों में क्या समानताएं थी, उसको अपने को पृथक करना था। अगर अपने स्टेट्समैन की बात करें तो स्टेट्समैन में भी प्लेटो राज्य को छह वर्गों में बांटता है, वो भी परिवर्तन चक्र की बात करता है, वो भी बताता है कि किस प्रकार से theory of cycle of government है, किस प्रकार से संविधान है वो एक संविधान दूसरे में, दूसरा तीसरे में, या इस प्रकार से क्रम वाइज या चक्रीय परिवर्तन उसमें होता है। साधारण और विकृत रूपों की भी बात करता है कि एक संविधान का रूप है वो नॉर्मल है, दूसरा परवर्टेड है। शासकों की संख्या यानी एक अगर शासक है तो क्या नाम है, फ्यू है तो क्या है और मैनी है तो क्या है, तो ये इनकी समानताएं हैं। असमानता की अगर बात करें तो अंतर क्या है, अंतर की बात करें तो प्लेटो का जो संविधानों का वर्गीकरण है वो कानून के आधार पर देता है। प्लेटो है वो अपने संविधानों राज्यों का जो वर्गीकरण है वो कानून को मान करके, स्टेट्समैन में कानून को वो बहुत महत्वपूर्ण स्थान देता है। जैसा आपको पता है कि रिपब्लिक में वो कानून को दरकिनार कर देता है, लॉज में उसको पूर्णतः मानता है और स्टेट्समैन उसमें उसका मध्यम मार्गी विचार रहता है। तो कहीं ना कहीं प्लेटो का जो संविधानों का वर्गीकरण है वो कानून पर आधारित है और अरस्तु का जो वर्गीकरण है वो शासक वर्ग के चरित्र पर आधारित है। यह अंतर किया है सेबाइन ने। अगर अपने बात करें, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ से बन सकता है अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कि जो अरस्तु का जो वर्गीकरण है वो शासक वर्ग के चरित्र को, चरित्र को यानी शासक वर्ग का करेक्टर कैसा है, उसका हित, सामान्य हित के लिए शासन करता है या स्वार्थ अपने हित के लिए शासन करता है, इसको प्रधान मान के उसने वर्गीकरण किया है। और प्लेटो कहता है कि कानून का आदर करता है या अनादर करता है, अगर आदर करता है that is the normal और अनादर करता है that is the perverted form of the constitution. और अगर अपने बात करें सेबाइन की, तो सेबाइन ने प्लेटो को कानून प्रिय संविधान जिसे कहता है, अरस्तु उसे ही सामान्य हित के लिए शासित राज्य कहता है। अगर वो वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से अपने बीकानेर विश्वविद्यालय में बन सकता है छोटा, कि इसके वर्गीकरण का आधार क्या है, उसके रूप कौन कौन से हैं, तो यहाँ मैंने शॉर्ट में इसको बताया है कि इसके वर्गीकरण की अगर बात करें तो उसके वर्गीकरण के दो आधार हैं। पहला शासकों की संख्या यानी कितनी है, और दूसरा उसका उद्देश्य क्या है। अगर उसका उद्देश्य जनहित है तो वो संविधान का रूप सामान्य है, अगर वो स्वहित है तो विकृत है। एक ही व्यक्ति शासन करता है तो उसे राजतंत्र कहते हैं। अगर एक ही व्यक्ति सामान्य हित में शासन करता है तो इसे राजतंत्र, एक ही व्यक्ति अगर स्वहित के लिए शासन करता है तो इसे टिरनी यानी आततायी तंत्र कहते हैं। अगर शासन करने वालों की संख्या एक से ज़्यादा है तो यानी कुछ है, फ्यू है, और उसमें अगर वो स्वहित के लिए शासन करता है तो वो ओलिगार्ची है, और जनहित के लिए करता है तो एरिस्टोक्रेसी है। इसी प्रकार से अगर मोर देन फ्यू बहुत ज़्यादा हैं तो व्यक्तियों की संख्या अगर ज़्यादा है, बहुत से लोग उसमें शासन में भाग लेते हैं और वो अगर जनहित के लिए लेते हैं, सामान्य हित के लिए लेते हैं तो वो पॉलिटी है, और स्वहित के लिए लेते हैं यानी कुछ ऐसे डेमागोग होते हैं, ऐसे हमारे करिश्माई नेता होते हैं जो स्वहित के लिए जनता को भड़का देते हैं और अपने हितों की, अपने स्वार्थ की, जैसे आजकल के नेता हैं वो भीड़ तंत्र में शामिल होते हैं। और अरस्तु इसी भीड़ तंत्र को डेमोक्रेसी, जिसे आज अपने मॉब लिंचिंग कहते हैं ना, कहीं कहीं घटनाएँ होती हैं धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे, जिस प्रकार से आपने हाथरस कांड भी पढ़ा होगा या और कोई आ, देखते रहते हैं आप, जाति धर्म इन सम, समुदाय इनके क्षेत्र के आधार पर लोगों को बरगला करके आ, उस भीड़ को कुछ नेताएँ, नेता अपनी ओर भेड़ा भेड़ की तरह अपने पीछे कर लेते हैं अनुयायियों को, और उसको हम मॉब लिंचिंग कहते हैं आज। अरस्तु उसे ही डेमोक्रेसी कहता है, उसे ही मोबोक्रेसी कहता है। कई बार प्रश्न पूछा गया है कि अरस्तु में राज्य या संविधान का सर्वोत्तम कौन सा है, उसका सबसे गोल्डन मीन जिसके लिए अरस्तु जाना जाता है वो उसका पॉलिटी है, और सबसे निकृष्ट रूप वो डेमोक्रेसी यानी मोबोक्रेसी को मानता है। अगर अपने व्यवहारिकता की बात करें तो पॉलिटी को मानता है, और सैद्धांतिक रूप से पूछे तो वो मोनार्ची को मानता है। फिर यहाँ से प्रश्न पूछ ले, अगला प्रश्न ये बनेगा cycle theory of the government. ये अरस्तु कहता है कि जिस प्रकार से ऋतुओं में परिवर्तन होता है, जिस प्रकार से एक ऋतु के बाद दूसरी ऋतु आती है, फिर तीसरी ऋतु आती है, यानी समय के साथ उसमें परिवर्तन होता है, उसी प्रकार से संविधानों में भी परिवर्तन होता है और यह स्वाभाविक रूप से निर्बाध रूप से चला रह, चलता रहता है। इसके लिए बताता हूँ, सबसे पहले मोनार्ची राजतंत्र आता है, राजा मतलब जनहित के लिए कार्य करता है, लेकिन जैसे ही राजा में स्वहित होता है, जनहित से मुंह मोड़ देता है, अपने स्वार्थ की सिद्धि में लिप्त होता है, तो वो राजतंत्र अपने निरंकुश तंत्र में बदल जाता है, टिरेनी में बदल जाता है। टिरेनी में जब निरंकुश तंत्र हो, इस राजा के अत्याचारों से पीड़ित जनता है, उसमें कुछ योग्य, कुछ कुलीन, कुछ मेरिटोक्रेसी के लोग होते हैं, वो कुलीन तंत्र की स्थापना करते हैं, एरिस्टोक्रेसी की स्थापना करते हैं। धीरे धीरे ये जो एरिस्टोक्रेसी के लोग हैं, ये जिनमें सद्गुण था वो सद्गुण तो लुप्त होने लगता है और वो भी स्वार्थ सिद्धि में लग जाते हैं, तो ये कुलीन तंत्र का पतन होता है। और उसके बाद में ओलिगार्ची यानी एक प्रकार से धनिक वर्ग तंत्र का उदय होता है, जो अपने ही न्यस्त स्वार्थों की हित में लगे रहते हैं, जनता का शोषण करते रहते हैं। जनता धीरे धीरे इन शोषणों से, इन इस पीड़ा से अपनी मुक्ति पाने के लिए प्रयास करती है तो ये जो वर्ग तंत्र है वो पॉलिटी में बदल जाता है और समय के साथ साथ इस पॉलिटी के अंदर भी अव्यवस्था फैलती है। कुछ डेमेगोग, कुछ करिश्माई नेता हैं, वो इस जनता को भड़का कर अपने हितों की पूर्ति करते हैं और ये पॉलिटी निकृष्ट रूप अपने अतिवादी रूप में बदल जाती है, जिसे हम लोकतंत्र कहते हैं। इस प्रकार से संविधानों में क्रमिक परिवर्तन होता है। वेरी इंपॉर्टेंट है। मोनार्ची के बाद टिरेनी, टिरेनी के बाद एरिस्टोक्रेसी, एरिस्टो के बाद ओलिगार्ची, फिर पॉलिटी, फिर डेमोक्रेसी, फिर मोनार्ची, फिर टिरेनी। ये परिवर्तन बहुत बार पूछा गया है, इसको इसी क्रम में याद रखना है। एम टी ए, उसके बाद में ओ पी डी, यानी आप याद रखते हैं ओ पी डी तो अपने यहाँ खूब सारे हॉस्पिटल में रहती है। O P D, O P D के बाद क्या है? M T A, M T A, M T A, M T A के बाद ओ पी डी। ये आपको क्रम से याद रखना है। अगर अपने बात करें इसके आलोचना की, तो आलोचना यही है कि राज्य और संविधान और शासन सरकार इसमें कोई अंतर नहीं करता है, मौलिकता का अभाव है, इसने विचार प्लेटो से लिए हैं, प्रजातंत्र को निकृष्ट मानता है, जो सबसे बड़ी इसकी कमी है। आज हम मानते हैं कि शासन, संविधान, सरकार सबसे जिसका लोकप्रिय फॉर्म है वो डेमोक्रेसी है। यह वर्गीकरण केवल संख्या पर आधारित है, यानी इसमें संख्याओं पर ज़्यादा ध्यान दिया गया है, गुणों पर ध्यान नहीं दिया गया है। पर आधुनिक राज्य जो बड़े राज्य हैं, सिटी स्टेट पे तो लागू होता था, उस पर लागू नहीं होता है। इसमें केवल गवर्नमेंट्स का वर्गीकरण है, संविधान का नहीं है। लेकिन फिर भी हम आलोचना के आधार पर यह नहीं कह सकते कि इसके वर्गीकरण का कोई महत्व नहीं है। इसके वर्गीकरण का बहुत ही ऐतिहासिक और वैज्ञानिक महत्व है। हम मानते हैं कि अरस्तु संविधान का, संविधानवाद का, तुलनात्मक राजनीति का, राजनीति विज्ञान का, व्यवहारिकता का, उपयोगितावाद का, यथार्थवाद का जनक है। वो संविधान की सबसे पहले परिभाषा देता है, संविधानवाद की शुरुआत करता है। इसका जो वर्गीकरण है बहुत वैज्ञानिक है, तुलनात्मक खूब सारे 158 देशों के संविधानों का वर्गीकरण करके, देशों का भ्रमण करके इन्होंने अपना ये वर्गीकरण दिया है। नैतिकता का भी इसमें बहुत स्थान है। बर्गेस का एक कथन है इसमें कि अरस्तु का जो वर्गीकरण है वो नैतिक और आध्यात्मिक है, नहीं कि संख्यावाचक। कई बार पूछा गया है। ये ऐतिहासिक आधार देता है। सम ये हमें बताता है, आज भी हमें जिस संप्रभुता, उस समय में संप्रभुता शब्द नहीं था, फिर भी ये संप्रभुता का स्थान डिसाइड करता है, राज्य के लक्ष्य को डिसाइड करता है। हम यूँ तो कह सकते हैं कि अरस्तु के संविधान में संशोधन हो सकता है, इसका विस्तार हो सकता है। हम यह कभी नहीं कह सकते, कदापि नहीं कह सकते कि अरस्तु के वर्गीकरण का परित्याग कर सकते हैं। Thanks for watching.